Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, ये sports medicine यानी खेल चिकित्सा एवं उपचार का टॉपिक चल रहा है, जिसके अंतर्गत sports injury and physical deformities and massage and doping, ये सब टॉपिक्स आते हैं, जिसमें से मैं फिजिकल डिफॉर्मिटीज यानी शारीरिक विकृतियां क्या होती हैं, जैसे kyphosis, lordosis, flat foot, scoliosis, इस सब के बारे में बता चुकी हूँ। आप उस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। आज का टॉपिक है चोटें यानी स्पोर्ट्स इंजरी। हमारे खेलते समय चोटें कैसे लग जाती हैं और इसमें विशेषतः आज मैं चोटों के प्रकार बताऊंगी और उसके बारे में डिटेल में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। आज किस किस आधार पर चोटों को बांटा गया है, जिससे आपके एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाते हैं, इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, क्योंकि इसको अच्छे से कोई पढ़ नहीं पाता है, इसलिए मैं एक जगह पे सभी प्रकारों को ऐड कर रही हूँ, जिससे आपको अध्ययन करने में आसानी होगी। तो दोस्तों, जैसा कि खेलों में चोट लगना तो स्वाभाविक है, क्योंकि चोट लगने की संभावना सभी खेलों में अलग-अलग प्रकार से होती है। यह खेलों की प्रकृति के आधार पर निर्भर करती है कि खेल किस प्रकार का है। खेलों में चोट लगने के लिए समानता दोस्तों खेलों की प्रकृति के आधार पर दो प्रकार के चोट लगते हैं। तो खेलों की प्रकृति के आधार पर चोटों को दो भागों में बांटा गया है, ध्यान से सुनिएगा। खेलों की प्रकृति के आधार पर खेलों को दो भागों में बांटा गया है। कोई किस किस भागों में? मैक्रोटोमा, दूसरा माइक्रोटोमा। ध्यान से सुनिएगा, माइक्रो और micro, macrotrauma and microtrauma. Macrotrauma में क्या होता है कि अचानक जोर से लगने वाली चोटें होती है। इसमें अचानक से जोर से लगने वाली चोटें, जैसे कि जिम्नास्टिक में आप पैरल हॉरिजॉन्टल बार पर अभ्यास कर रहे हैं तो लैंड करने में आपको चोट लग गई। हॉकी, क्रिकेट में बाल लग जाना, जिसके कारण फ्रैक्चर हो जाता है, स्प्रेन या स्ट्रेन हो जाता है, कॉन्ट्यूजन हो जाता है, ये सब इंजरी इसमें लगती हैं। ये एक्यूट इंजरी, क्योंकि यह कम समय वाली ताजी चोटें होती हैं, उसको कम समय वाली जो ताजी चोटें हैं उसको एक्यूट इंजरी बोला जाता है। तो दोस्तों, स्ट्रेन क्या होता है, स्प्रेन क्या होता है, कॉन्ट्यूजन क्या होता है, इस सब के बारे में डिटेल में हर नेक्स्ट आने वाले वीडियोज में बताऊंगी, टेंशन मत लीजिए। बस मैं इसमें चोटों के प्रकार के बारे में बता रही हूँ, जिससे चोटों के प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो मैंने क्या बताया, मैक्रोटोमा, अचानक जोर से लगने वाली चोटें होती हैं। दूसरा है माइक्रोटोमा, जिसमें क्या होता है, बार बार ओवर यूज वाले चोटें होती हैं, बार बार लगने वाली चोटें, यानी किसी चीज का बार बार यदि आप अपने अंग का प्रयोग कर दिए आवश्यकता से अधिक, तो उसे ओवर यूज चोटें कहते हैं। जैसे stress fracture, Achilles tendonitis, anterior leg pain, ये सभी चोटें होती हैं। एंड दोस्तों ये तो था खेल की प्रकृति के आधार पर दो भागों में बांटा गया, माइक्रोट्रॉमा, माइक्रोट्रॉमा। अब नेक्स्ट मैं बात करूंगी कि दोस्तों खेल चिकित्सा शास्त्रियों ने खेल में लगने वाली चोटों को चोटों की प्रकृति के आधार पर, शारीरिक दृष्टिकोण यानी शारीरिक रचना के आधार पर, चोट की अवधि के आधार पर, चोट की प्रकृति के आधार पर और घाव आदि के आधार पर अलग-अलग प्रकार से विभक्त किया है। जिसमें मैं सबसे पहले बताऊंगी चोट की प्रकृति के आधार पर। दोस्तों शब्दों को जरूर ध्यान में देखिएगा, क्योंकि जो मैं अभी बताई हूँ वो खेल की प्रकृति के आधार पर था। अब मैं चोट की प्रकृति, शारीरिक रचना, चोट की अवधि, चोट की प्रकृति और घाव आदि के आधार पर बताने जा रही हूँ। जिसमें से सबसे पहले मैं बता रही हूँ चोटों की प्रकृति के आधार पर चोटें दो प्रकार की होती हैं, एक्सोजेनस एंड इंडोजेनस। एक्सोजेनस यानी कि बाह्य चोटें, इंडोजेनस यानी अंदरूनी चोटें। एक्सोजेनस जो बाहरी कारणों से लगती है वह चोटें होती हैं, जैसे कि खेल उपकरण से लग गया, बॉल से, स्टिक से आदि आदि से, प्रतिद्वंदी से टकरा कर, ये खेलें एक्सोजेनस वह चोटें में आती हैं। एंड इंडोजेनस जो अंदरूनी चोटें होती हैं, जब हमारे मसल्स, हमारे ऊतक आदि पे लगती हैं, जैसे कि खिलाड़ी के अंदरूनी कारणों से इंडोजेनस यानी अंदरूनी चोटें लगती हैं, जैसे कि स्प्रेन, स्ट्रेन, क्रैम्प आदि, जिसका संबंध खिलाड़ी के शारीरिक दक्षता से होता है। स्प्रेन, स्ट्रेन, क्रैम्प क्या होता है नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों नेक्स्ट है आपका शरीर के रचनात्मक दृष्टिकोण से। शरीर के रचनात्मक दृष्टिकोण से चोटों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला मुलायम ऊतकों की चोटें यानी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी, दूसरा हड्डी की चोटें यानी बोन इंजरी, तीसरा जोड़ों की चोटें यानी ज्वाइंट्स इंजरी। इन भागों में बांटा गया है। तो इसके बारे में डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में। ये तो था आपके शरीर के रचनात्मक दृष्टिकोण से।
होगा।
और चोटों की अवधि के आधार पर चोटों को कितने भागों में बांटा गया है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको बार बार पूछा जाता है। चोटों की अवधि के आधार पर चोटों को तीन भागों में बांटा गया है, acute injury, post acute injury, chronic injury. जिसमें से एक्यूट इंजरी तुरंत लगने वाली चोटें होती हैं, यानी कि जैसे आपको तुरंत अभी चोट लगा, ताजी और तीक्ष्ण चोटें होती हैं जो एक्यूट इंजरी में आती हैं। इसकी अवधि जीरो से बारह घंटे यानी जीरो से बारह घंटे तक की जो चोटें होती हैं उसे एक्यूट इंजरी कहते हैं।
यानी ताजी और तीक्ष्ण चोटें। दूसरा है पोस्ट एक्यूट इंजरी, इसकी अवधि एक्यूट चोटों की अवधि से ज्यादा होती है। ये 12 से 48 घंटे तक की जो चोटें होती हैं वो एक्यूट इंजरी में आती हैं, पोस्ट एक्यूट इंजरी में आती हैं। एंड तीसरा है क्रोनिक इंजरी, ये पुरानी और गंभीर चोटें होती हैं, जैसे कि 48 घंटे से ज्यादा की जो चोटें होती हैं वो क्रोनिक इंजरी होती हैं। और क्रोनिक इंजरी का इलाज जो है अल्ट्रावायलेट और रक्त किरणों के द्वारा माध्यम से होता है। अल्ट्रावायलेट किरणों के, इसको हिंदी में अवरक्त किरणें कहते हैं, तो अल्ट्रावायलेट या अवरक्त किरणों के द्वारा माध्यम से इसका इलाज होता है क्रोनिक इंजरी का। तो क्या देखिए दोस्तों, चोटों की अवधि के आधार पर तीन चोटें, acute, post acute, chronic injury. Acute चोटें जो तुरंत लगने वाले चार ताजी और तीक्ष्ण चोटें जो 0 से 12 घंटे तक की होती है। Post acute injury, acute injury से ज्यादा अवधि की यानी 12 से 48 घंटे तक की चोटें। क्रोनिक इंजरी पुरानी और गंभीर चोटें जो 48 घंटे से ज्यादा तक की अवधि की चोटें होती हैं, इसको अल्ट्रावायलेट और रक्त किरणों से माध्यम से इसका इलाज किया जाता है। तो दोस्तों ये था छोटा सा ओवरव्यू जो आपके एग्जाम्स में चोटों के प्रकार से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें से एक क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, इसलिए आपको इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिए। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं एक एक प्रकार के एक एक चोटों के बारे में डिटेल में बताऊंगी दोस्तों। जब मैं एक एक चोटों के बारे में डिटेल में बनाऊं बताऊंगी तो किसी भी इंजरी के बारे में आप कभी नहीं भूलेंगे, मैं इतने अच्छे से उसको एक्सप्लेन करूंगी। तो दोस्तों ये था चोटों के बेसिक जानकारी जो आपको पूछे जाते हैं, इसके बारे में डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी दोस्तों, एक एक पार्ट करके। तो दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा एंड आपके लिए हेल्पफुल होगा। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।